Hello my dear learner, welcome in Sky Classes. In this video we are going to discuss about a very important fact related to Taenia solium and Taenia saginata. तो इस वीडियो में हम ये समझने वाले हैं कि taenia solium और टीनिया सैजिनाटा के बीच में क्या डिफरेंस होता है, क्योंकि आप जानते हैं पीजीटी और TGT एग्ज़ाम में taenia solium और टीनिया सैजिनाटा से रिलेटेड बहुत से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। फर्स्ट थिंग यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि जो taenia solium होता है उसका कॉमन नेम क्या होता है और टीनिया सैजिनाटा का कॉमन नेम क्या होता है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो कॉमन नेम में एक इमेज फॉर्म है और वो इमेज फॉर्म है पिग की, और यहाँ पर आप देख रहे हैं तो टीनिया सैजिनाटा में एक इमेज फॉर्म है और वो इमेज है गाय की। तो taenia solium जो कि इसका कॉमन नेम हम बोलते हैं पॉर्क टेपवॉर्म। तो टेपवॉर्म का मतलब तो आप समझते हैं कि taenia solium का कॉमन नेम, टीनिया का कॉमन नेम हम टेपवॉर्म बोलते हैं, ये platyhelmethis के मेंबर हैं। तो यहाँ पर टेपवॉर्म कहाँ से आया ये वर्ड तो आप समझ गए, लेकिन जो पॉर्क है वो कहाँ से आया, क्योंकि इनका इंटरमीडिएट होस्ट, taenia solium का इंटरमीडिएट होस्ट होता है पिग, इस वजह से इसका कॉमन नेम है पॉर्क टेपवॉर्म। और टीनिया सैजिनाटा का जो इंटरमीडिएट होस्ट होती है वो होती है गाय, इस वजह से इसे हम बोलते हैं बीफ टेपवॉर्म। तो होपफुली ये तो समझ गए होंगे आप फैक्ट कि हम इनका कॉमन नेम क्यों देते हैं। नेक्स्ट उसके बाद दूसरे फैक्ट अंडरस्टैंड करते हैं इनका D H, it means definitive host कौन होता है taenia solium का, तो वो ह्यूमन्स होते हैं और टीनिया सैजिनाटा का भी ह्यूमन होता है। बट इंटरमीडिएट होस्ट की बात करें तो इनके इंटरमीडिएट होस्ट टोटली डिफरेंट होते हैं, इनका होता है पिग और इनकी होती है गाय या फिर जो भी हमारे पालतू जानवर होते हैं। नेक्स्ट फैक्ट यहाँ पर अंडरस्टैंड करते हैं। अनदर फैक्ट की अगर यहाँ पर बात करें तो वो हमारा फैक्ट हो जाएगा टीनिया सैजिनाटा का हैबिटेट। और टीनिया सैजिनाटा के अगर हैबिटेट की बात करते हैं तो ह्यूमंस में ये स्मॉल इंटेस्टाइन में रहते हैं, और अगर हम जो भी हमारे दूसरे ऑर्गेनिज्म जो पालतू जानवर की बात हमने की थी उनके टिश्यूज़ में like brain, eye, muscles, liver and lungs में प्रेजेंट होते हैं। तो ये इनका हैबिटेशन होता है। Then उसके बाद हम यहाँ पर taenia solium के हैबिटेट की बात करें तो ये भी ह्यूमंस में स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं, और जो स्वाइंस या ह्यूमन हम बात करते हैं तो उनमें भी ये like brain, eye, liver, lungs में प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं इन्फेक्टिव स्टेजेस की। तो इनकी इन्फेक्टिव स्टेजेस टीनिया सैजिनाटा की जो इन्फेक्टिव स्टेज होती है वो होती है सिस्टी सर्कस बोविस लार्वा। ये ह्यूमन में होती है और एक्स की जो स्टेज होती है वो पालतू जानवरों में होती है। नेक्स्ट वन, यहाँ पर अगर हम taenia solium की बात करते हैं तो इसमें हम बोलते हैं ह्यूमन में सिस्टी सर्कस सेल्यूलोसी लार्वा प्रेजेंट होता है ह्यूमंस में और एक्स की स्टेज जो है वो स्वाइन एंड ह्यूमंस में प्रेजेंट होती है। डिजीज़ की अगर यहाँ पर बात करते हैं हम तो taenia saginata की वजह से ह्यूमंस में डिजीज़ होती है टीनियासिस, और जो हमारे पालतू जानवर होते हैं, कैटल्स होते हैं, उनमें होती है सिस्टी सर्कोसिस। तो ये ह्यूमंस में भी कॉज करते हैं दोनों डिजीज़ को। नेक्स्ट वन यहाँ पर बात करते हैं taenia solium में, तो taenia solium टीनियासिस होती है कॉज ह्यूमंस में और सिस्टी सर्कोसिस होती है स्वाइन एंड ह्यूमंस में। तो ये भी चीज़ हम लोगों ने समझ ली। नेक्स्ट दूसरे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं यहाँ पर। तो जो taenia solium होता है, taenia solium के बॉडी की लेंथ की बात करें तो टू टू फोर मीटर होता है। एंड then यहाँ पर अगर हम taenia saginata की बात करें तो अप टू टेन मीटर प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट वन स्कोलेक्स की बात करें तो यहाँ पर फोर शकर्स प्रेजेंट होते हैं, रोस्टेलम एंड हुकलेट्स प्रेजेंट होते हैं, बट taenia saginata की बात करें तो फोर सकर ही प्रेजेंट होते हैं। और ये क्वेश्चन पूछा गया था टीजीटी के एग्जाम में, जो कि टीजीटी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि कैसे यहाँ पर डिफरेंट होता है taenia solium taenia saginata से, और इसलिए आपके लिए ये फैक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट था और वहाँ पे जो डिफरेंस था वो रोस्टेलम का ही था। मैच्योर प्रोग्लोटिड्स जो ओवरी प्रेजेंट है वो थ्री लोब्स है एंड यहाँ पर सैजिनाटा में टू लोब्स प्रेजेंट होते हैं। टेस्टिस के नंबर्स की बात करें तो 150 टू 200 प्रेजेंट होती हैं, बट अगर सैजिनाटा की बात करें तो 300 टू 400 होती है। ग्रेविड प्रोग्लोटिड्स यूटेराइन ब्रांचेस की बात करें तो सेवन टू ट्वेल्व होते हैं और यहाँ पर फिफ्टीन टू थर्टी होते हैं। लाइफ इनकी ड्यूरेशन कितना होता है तो 25 ईयर या उससे ज़्यादा हो सकते हैं एंड सेम सैजिनाटा में भी ऐसी ही ड्यूरेशन हम लोग बोलते हैं। ये इनके डायग्राम्स हैं, इनके साइज लेंथ्स के बेस पे ये स्कोलेक्स का पोर्शन यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है और ये इनके मैच्योर प्रोग्लॉटिड्स हैं एंड then ये ग्रेविड प्रोग्लॉटिड्स यहाँ पर रिप्रेजेंट किए गए हैं। So hopefully student and my learner, आप इस वीडियो में taenia solium और taenia saginata से रिलेटेड डिफरेंस को अंडरस्टैंड कर पाए होंगे। Thank you.